रंग जाऊँ।
Hello friends and welcome to my channel the craft tales with Manisha. तो आज की जो क्राफ्ट स्टोरी है वो भी कुछ इंटरेस्टिंग है और मैं क्राफ्ट में आपको क्या बताने वाली हूँ वो भी थोड़ा सा डिफरेंट है। तो जैसा कि आपको अभी यहाँ पे देख दिख रहा है वेस्ट इज़ ब्यूटीफुल. तो हाँ जी, आज कुछ वेस्ट है जिसको मैं फिर से ब्यूटीफुल बनाने वाली हूँ। एंड uh, हमारा जो साइकिल चलता रहता है ना कि uh, हमने चीज़ें ली, यूज़ करी और वो वेस्ट हो जाती हैं, तो वैसे ही ये स्टोरी है एक ट्रे की। ये जो ट्रे है वो हो गया इसको टाइम फाइव ईयर्स अब हो गया है यूज़ करते करते, और अब इसका जो कलर है वो थोड़ा थोड़ा सा जा रहा है, बाकी इसका टेक्सचर वगैरह सब कुछ बहुत स्मूथ है। तो मैं इसको नई तरह से नई ट्रे में चेंज करने वाली हूँ, तो वो देखिए मैं कैसे कैसे करती हूँ। तो अभी इस ट्रे को नया लुक देने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी रेड कलर का वेलवेट का मटेरियल। एक्चुअली ये मटेरियल मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ था, तो मैं वो फिर यहाँ पे यूज़ कर लूँगी। एंड सेकेंड थिंग इज़ कि आप घर में पड़ा हुआ कोई सा भी मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि वो न्यू ही हो। हमारे पास बहुत सारे कपड़े पुराने हो जाते हैं, कुछ जो हम किसी को ऐसे पहनने को नहीं दे सकते, तो उसमें से भी कटिंग करके। एक्चुअली मैंने दूसरी ट्रे भी बनाई है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी उसका, और वो भी बहुत प्रिटी दिखती है। तो अभी तो आज हम ये ट्रे देखते हैं और इस पर कुछ थोड़ा सा फेस्टिव लुक देने के लिए मैं आ, ये जो लेस है वो या गोटा कुछ भी लगाऊंगी। तो पहले हम ट्रे को बनाते हैं, कैसे कैसे प्रोसेस है वो आगे आप लोग देखते चलिए और ध्यान से देखिएगा। और इसके साथ ही साथ मैं आपको एक कहानी भी बताने वाली हूँ, जैसे कि हमारा क्राफ्ट टेल्स मीन्स क्राफ्ट के साथ साथ वो स्टोरी भी कुछ चलती रहेगी। कहानी भी पुरानी है, मैंने वो पुरानी कहानी ही उठाई है क्योंकि ट्रे हमारी पुरानी है, तो बट ये कहानी जो है थोड़े नए रूप में है और आ, कहानी को ज़रूर गौर से सुनिएगा। अच्छी कहानी है और कहानी से हमें शिक्षा भी बहुत मिलती है। ऑलरेडी इसका जो ओल्ड वर्जन था हमें उससे भी शिक्षा मिलती थी, एंड जो इसका न्यू वर्जन है उससे भी हमें और शिक्षा मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोसेस। एंड इसको मैं स्टिक करने के लिए फेवी बॉन्ड लूँगी। फेविकोल इसलिए नहीं लेने वाली हूँ क्योंकि फेविकोल जब भी गीला होता है, पानी लगता है तो वो निकलने लगता है, बट फेवी बॉन्ड के साथ ऐसा नहीं है। फेवी बॉन्ड जब भी एक बार चिपका देते हैं तो वो जल्दी नहीं निकलता है। मैं ये बात आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब भी ये ट्रे वैसे तो गंदी नहीं होगी, क्योंकि हम ऐसी चीज़ों को बहुत ही केयरफुली यूज़ करते हैं और बाई चांस हो भी गई तो उसको वॉश करने के बाद हम इसको अच्छे से सुखा के और फिर से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप ये सब प्रोसेस भी देखते रहिए और होप आप लोग रेडी होंगे नई कहानी के लिए। तो पुरानी कहानी का न्यू वर्जन सुनते हैं। तो फ्रेंड्स हम सबने रैबिट और टॉर्टोइज की स्टोरी सुनी हुई है। तो जैसा कि पहले की स्टोरी जो थी वो आ, सबको याद होगी बट फिर भी एक नज़र मार ही लेते हैं उस पर कि एक बार रैबिट और टॉर्टोइज के बीच में रेस होता है और जो रैबिट होता है वो आ, क्योंकि वो फास्ट चलता है तो उसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस होता है कि वो टॉर्टोइज से जीत जाएगा क्योंकि टॉर्टोइज तो धीरे धीरे चल के आ रहा था। तो जब भी रैबिट ने देखा कि अरे टॉर्टोइज तो अभी बहुत दूर है, वो अभी तक नहीं पहुँच पाएगा तो मैं थोड़ा सा रेस्ट कर लेता हूँ। और वो जब रेस्ट करने के लिए बैठा तो उसकी आँख लग गई और वो सो गया। और इतनी देर में जो टॉर्टोइज है वो धीरे धीरे करके एंड पॉइंट तक पहुँच गया। और जब तक फिर रैबिट की आँख खुली तब तक तो टॉर्टोइज विनर था। अब इस बात को जब भी रैबिट ने देखा तो उसे बहुत ही अंदर से बुरा लगा क्योंकि वो ओवर कॉन्फिडेंस में था और टॉर्टोइज जीत चुका था। तो ऐसा नहीं धीरे धीरे भी चलते रहिए, लेकिन अपने लक्ष्य को पाने की हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए और टॉर्टोइज ने यही किया। तो जैसा कि अब टॉर्टोइज जीत चुका था तो रैबिट को अपने ऊपर गुस्सा आया और उसने फिर जो है रेस हारा तो उसके मन में एक अलग टाइप का कुछ फील हो रहा था। क्यों वो हार गया? क्योंकि उसके अंदर ओवर कॉन्फिडेंस था। कॉन्फिडेंस ठीक है बट ओवर कॉन्फिडेंस नहीं ठीक होता है। तो अब उसको ऐसा चल रहा था माइंड में तो फिर उसने अगले दिन टॉर्टोइज से बोला कि आज फिर रेस करते हैं। तो नेक्स्ट डे तो जो हमारा टॉर्टोइज था वो एक्चुअली रेस जीता था, विनर था, तो उसके अंदर एक कॉन्फिडेंस था कि वो फिर से जीत जाएगा। उसको अच्छा लगा और उसने ओके बोला एंड फिर से रेस स्टार्ट हो गई। बट इस बार जो रैबिट था उसने अपनी जो गलती उसने कल की थी उसको ध्यान में रखा और उस गलती को ध्यान में रखते हुए वो अपने एंड पॉइंट तक पहुँचा। तो द विनर is rabbit. लेकिन जो टॉर्टोइज था वो भी लगातार चलते रहा और चल चल के वो पहुँचा वो भी। तो अभी यहाँ पे जो है वो स्टोरी क्या है कि कभी भी हमें अपने कॉन्फिडेंस को ओवर नहीं करना चाहिए और जो टॉर्टोइज था वो रेस हार गया, लेकिन वो अपनी जो मंजिल थी वहाँ तक पहुँचने के लिए रुका नहीं, वो कंटिन्यू चलता रहा। तो ये भी अच्छी बात है कि आप स्लो हो लेकिन कंटिन्यू चल रहे हो। एंड तो यहाँ पे हमें कहानी से ये सीख मिलती है कि तेज और लगातार चलने वाला धीमे और लगातार चलने वाले से हमेशा ही जीतता है। यानी धीमे और लगातार होना अच्छी बात है, लेकिन तेज और लगातार होना उससे भी अच्छी बात है। बट कहानी अभी भी बाकी है। हाँ जी, तो कहानी अभी भी बाकी। अब जो टॉर्टोइज है वो कुछ आ, सोचता है और उसे ये बात तो समझ में आ गई है कि इस तरह तो मैं कभी भी रेस नहीं जीत सकता हूँ। तो वो इस बार फिर से रैबिट को रेस के लिए चैलेंज करता है और बोलता है कि इस बार वो जो रेस है वो उसके रूट के हिसाब से होगा। तो रैबिट रेडी हो जाता है। ओके, जो रूट टॉर्टोइज ने बोला उस रूट से वो दोनों रेस करते हैं। भी रैबिट जो रूट डिसाइड हुआ था उस रूट पे वो भागता है, क्योंकि उसको पता है कि वो जीतेगा, तो वो भागना स्टार्ट करता है। लेकिन थोड़ा आगे जाके रैबिट को रुकना पड़ता है और रैबिट रुक जाता है वहाँ पे, और तभी टॉर्टोइज पीछे से धीरे धीरे चलता हुआ काफ़ी टाइम के बाद आता है। तो रैबिट वहाँ पे क्यों रुक जाता है? क्योंकि वहाँ पे आगे एक नदी बह रही थी। तो रैबिट तो नदी में जा नहीं सकता, बट टॉर्टोइज जो धीरे धीरे चल के आ रहा था उसने नदी में गया, वो आराम से स्विंग किया और नदी के उस पार जहाँ तक पहुँचना था अपनी मंजिल तक पहुँच गया और इस बार फिर टॉर्टोइज रेस जीत जाता है। लेकिन स्टोरी अभी यहीं पे नहीं ख़त्म हुई। अभी पहले तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि पहले हमें अपनी जो एनर्जी है, जो हमारा पावर है, उसको समझना चाहिए और फिर उसी के अनुसार काम करना चाहिए, तो हमें जीत ज़रूर मिलेगी। तो कहानी अभी भी बाकी है। अब इतना दो तीन दिन से रेस चल रहा है, दोनों एक दूसरे से मिल रहे हैं, तो अब वो लोग एक फ्रेंड बन गए थे, अच्छे फ्रेंड बन गए थे और एक दूसरे की जो वीकनेस है, जो एक दूसरे की जो ताकत है, जो पॉजिटिविटी है, वो दोनों एक दूसरे का समझने लगे थे। तो अब जो है दोनों के दिमाग में ऐसा ख्याल आया कि एक दूसरे का साथ दें हम तो हम दोनों ही जीत सकते हैं। मतलब रेस कोई भी हो, अगर हम दोनों एक दूसरे का साथ देंगे तो हम दोनों आराम से जीत सकते हैं। तो इस बार दोनों ने एक लास्ट टाइम फिर से रेस के लिए डिसाइड किया और इस बार उन्होंने एज अ कॉम्पिटिटर नहीं डिसाइड किया कि उनके बीच कोई कंपटीशन नहीं होगा, बल्कि वो एक टीम वर्क के रूप में काम करेंगे, दोनों एक साथ मिल के रेस करेंगे। तो दोनों रेस के लिए रेडी हो गए एंड दोनों गेट सेट गो। और अब जैसे ही रेस स्टार्ट हुई, रैबिट ने फटाक से टॉर्टोइज को अपनी पीठ पे बिठा लिया और वो नदी की तरफ़ दौड़ पड़े और फिर बहुत ही जल्दी वो लोग नदी के किनारे पहुँच गए। तो अब नदी आ गई तो टर्न था टॉर्टोइज का। तो अब टॉर्टोइज ने रैबिट को अपनी पीठ पे बिठाया और आराम से वो तैरकर फिनिशिंग पॉइंट तक पहुँच गया। जो उनकी मंजिल थी वहाँ तक उन्होंने रेस पूरी कर ली और रिकॉर्ड टाइम के अंदर ही रेस पूरी कर ली। अभी दोनों बहुत ही हैप्पी थे और उनके अंदर बहुत ज़्यादा संतुष्टि थी। और एक चीज़ और थी, जो खुशी उनको आज मिली थी वो आज से पहले कभी नहीं मिली थी इतनी खुशी। तो अभी यहाँ पे जो मॉरल ऑफ़ स्टोरी है वो है कि टीम वर्क जो होता है ना, हमेशा जो एक इंडिविजुअल के जो एक इंडिविजुअल का दिख के आता उससे ज़्यादा टीम वर्क दिखता है और हमेशा वो बेटर होता है। हम अकेले जो काम करते हैं वो बेटर है, वो बेस्ट है, ऐसा नहीं है, बेटर भी है, बट एक टीम में जब काम करते हैं ना तो उसमें ज़्यादा चीज़ें होती हैं, ज़्यादा क्या बोला जाए, एज अ जैसे कि ये ट्रे ब्यूटीफुल दिख रही है तो सेम वैसे ही टीम वर्क भी और ब्यूटीफुली दिख के आता है, ऐसा ही होता है। तो आ, मेरा कहना ये है कि पर्सनली हम चाहे किसी भी काम में कितने भी दक्ष हों, है ना, कितना भी हमारे अंदर वो चीज़ें अच्छी अच्छी चीज़ें हों, लेकिन अकेले दम पे हम कई बार होता है कि बहुत कुछ नहीं कर पाते हैं। हमें लाइफ में कहीं ना कहीं टीम वर्क की ज़रूरत पड़ती ही है। अगर हमें लाइफ में कंटिन्यू जीतना है, हमें वो विनर बनना है, तो हमें हमेशा एक टीम में काम करना होता है। तो यहाँ पे थिंग is कि टीम वर्क भी इम्पोर्टेंट है। आप अकेले कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आ, हम अकेले कोई काम नहीं कर सकते, हम कर सकते हैं, लेकिन हम जब टीम में होंगे तो वो काम और भी अच्छा होगा, ऐसा मेरा मानना है या और भी लोगों का मानना होगा। तो तो एक्चुअली हाँ, टीम वर्क, तो टीम वर्क में हम कैसा होता है ना, हम अपनी जो स्ट्रेंथ है उसके साथ साथ दूसरों की स्ट्रेंथ को भी जानते हैं।
और फिर हम समझ के काम करते हैं और किसी का माइंडसेट अलग है, किसी का माइंडसेट अलग है तो जब वो एक साथ मिलते हैं तो वो कुछ अलग और बहुत बड़ा कर जाते हैं। तो हमेशा जो है ना हमें टीम में जितने भी मेंबर्स होते हैं उनकी ताकत को समझना चाहिए और उनकी काबिलियत को समझ के और सबको एक साथ लेके काम करना चाहिए। तो वो काम जो है बहुत ही अच्छा होता है। एंड अभी ये स्टोरी यहीं पे ख़त्म होती है। तो होप आप लोग को मेरी ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। एंड ट्रे भी रेडी हो गई है। एंड ये ट्रे है, इसको आप मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं because इस टाइम तो फेस्टिवल है तो फेस्टिवल सीज़न में हमें जो है कुछ कलरफुल और डिफरेंट चीज़ें ही अच्छी लगती हैं। मीन्स ऐसा नहीं कि डिफरेंट चीज़ें ही अच्छी लगती हैं, लेकिन जैसा कि होता है ना कि जैसे जैसे वेदर्स होते हैं अलग अलग मौसम होते हैं, वैसे ही मूड भी अलग अलग होता रहता है। तो जैसे फेस्टिवल आते हैं ना तो फेस्टिवल में मूड बहुत ही कलरफुल हो जाता है, इनोवेटिव हो जाता है और हम फिर अपने मूड के हिसाब से काम करने लगते हैं। तो एक चीज़ और थी कि टीम वर्क में भी सबका मूड बहुत मायने रखता है और सबकी राय भी बहुत मायने रखती है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ अपने कमेंट्स में बताइएगा कि ये ट्रे कैसी लगी और इस ट्रे को आप बहुत तरह से यूज़ कर सकते हैं। एंड इस ट्रे को आप गेस्ट के आगे सर्विंग ट्रे यूज़ करिए एंड कभी कुछ फंक्शन है उसमें डिफरेंट टाइप से यूज़ करिए। तो यहाँ पे मैंने ये सिंपल सा एक हैक बताया जिससे कि मेरी पुरानी ट्रे नई ट्रे हो गई है। एंड इसको हाँ रेगुलर तो हम नहीं यूज़ कर सकते बट फेस्टिवल में ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इसकी साइड में जो लेस लगी है उससे भी इसकी ब्यूटी बढ़ गई है। इसको हम और भी तरह से सजा सकते हैं। अगर कुछ ज़्यादा करना है तो इसके ऊपर और भी गोटे और लेसेस लगा के इसको और भी ब्यूटीफुल बना सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा सिंपल एंड सोवर रखा है। तो आप देखिए और कैसा लगा आपको ये ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। तो चलिए अभी चलती हूँ, आज के लिए इतना ही। एंड फिर नेक्स्ट टाइम मैं कुछ नया लेकर आऊँगी और वो भी ज़रूर देखिएगा कि नया क्या मे बी कुछ वेस्ट ब्यूटीफुल बन रहा हो या कोई नई चीज़ बन रही हो, ये तो नेक्स्ट वीडियो में ही आपको पता चलेगा। लेकिन आ, बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें आने वाली हैं, तो आप बने रहिए मेरी वीडियोस के साथ, देखते रहिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन बेल भी ऑन करके रखिए कि जब भी मेरा कोई नया वीडियो आए तो आपको पता चल जाए। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और जो मेरी स्टोरीज़ हैं उनको भी सुनिए और कोई भी सजेशन हो तो आप मुझे वो सजेशन दे सकते हैं। तो सी you soon guys.